हेलो फ्रेंड वेल्कम माई चैनल, आज में बताने जारी हो नमक पारे और मैं कैसे बनाती हूं तो चलिए देखते हैं इस वीडियो में इसके लिए मैने लिया है दो बड़े कप मैदा लिया है एक चम्च मैने अजवईन लिया है एक बड़ा चमच घी का लिया है सुद्द देसी घी एक चमच मैंने नमक लिया है तो इन सारे चीजों को हम मिक्स करेंगे और अच्छे से खोड़ा से गूत लेके इसे थोड़ा थोड़ा करके पानी डालेंगे हमें इसे गीला नहीं करना है टाइट आठा गूतना है इसका और यह देखे इसका हमें एक डो तैयार करना है यह एक चाई के साथ बहुत ही अच्छा नासता है बना लो और रख लो आप डिपे में भरके कभी भी खाने का मन हो तो आप उठा के खा सकते हैं तो इस तरह से मैंने टाइट गूता हुआ आठा है यह और आब हम इसमें तोड़ा धकन डख देंगे दस-पाच मेंट के लिए दस-पाच मेंट हो चुके हैं अब हमने जो है इसे हमने थोड़ा और गूत लिया था और इसकी हमने एक लोई तोड़कर अब हमसे बेल लेंगे अब हमने यह बेल लिया है और चाकू ले लेंगे और इसे कट कर लेंगे आपको जैसा भी पसंद है छोटे बड़े आप इसको कट कर सकते हैं और मैंने इस तरह से कट कर रहा है देखे छोटे-छोटे पीस और तेल भी गरम हो चुका है तो चलिए हम हम इने डालते हैं और तो मैंने इस सारे डाल दिये हैं इसमें यह एक एक करके नहीं डालना होता है इस सारे कट्टे करके प्रेट में और सारे एक सार डाल दो ऐसे और इन्हें हम गोल्डन ब्राउन होने तक पकने देंगे तेल में और बस आप यह गोल्डन ब्राउन हो चुके हैं और यह रड़ी है अब हम इन्हें निकाल लेंगे और देखे देखने से पता चल रहा है कितने बढ़िया बने हैं पेस्टी और क्रिस्पी बने हुए थे बहुत ही मजेदार इन्हें हम प्लेट में निकाल लेंगे और मैंने इ और यह कुछ इस तरह से बने हैं देखे तो बने है ना बढ़िया तो फ्रेंड आपको यह रेसिपी कैसी लेगी है मुझे कमेंट करके जरूर बताए और प्लीज मेरे चैनल को सब्सक्राइब कीजिए और वीडियो देखने के लिए आपका बहुत-बहुत-बहुत धन्यव तो मिलते हैं अपने नैस्टर रसिपी के साथ तब तक के लिए जय है जय भारत जय उत्राखन